Friends, आज मैं फिर से आपके लिए एक और नई मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप अभी Ganpati sthapna पर भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी भी लगती है और साथ में झटपट बनकर तैयार भी हो जाती है। तो आप प्रसाद के लिए इसे घर पर ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से कीजिए और अगर आप पहली बार मेरे चैनल को वॉच कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए देखते हैं रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने पैन लिया है, पैन में हमने डेसिकेटेड कोकोनट का यूज़ किया है। आप चाहें तो यहाँ पर फ्रेश नारियल भी ले सकते हैं, बट उसके पीछे जो ब्लैक कलर का छिलका होता है ना, उसे आप पिलर की हेल्प से क्लीन कर लें। और यहाँ पर किसी भी कप या बाउल को आप नाप लें, उसमें मैंने डेढ़ कप डेसिकेटेड कोकोनट लिया है और एक चम्मच उसमें मैंने घी का डाला है। और आप इसे हल्का सा भून लें। गैस का फ्लेम लो ही रखें, लो फ्लेम पर ही आपको इसे भूनना है। केवल इतना ही भूनना है कि हल्की हल्की सी खुशबू आने लग जाए, बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं करना है। उसके बाद आप इसे किसी प्लेट में निकाल लें और इसे ठंडा करने रख दें। आप प्लेट में ज़रूर से निकालें, इसे पैन में मत छोड़िएगा। और यहाँ पर हमने वापस से एक कढ़ाई रख ली है और उसमें एक गिलास दूध का लिया है। ये दूध बॉयल हुआ और रूम टेम्परेचर का ही दूध है। आप चाहें तो यहाँ पर दूध की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो उस कंडीशन में आप यहाँ पर दूध के साथ पानी ऐड कर लें। अब यहाँ पर जिस भी कप या बाउल से आपने नापा है उससे ही हम आधा कप चीनी का लेकर इसमें मिक्स करेंगे। और जब अच्छे से देखिए इस तरीके से उबाल आने लग जाएगा ना, तब हम इसमें मावा ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ सौ ग्राम मावा लिया है और इस मावे को हम दूध के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जो दूध गर्म है तो ये बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हमें इसमें डेसिकेटेड कोकोनट ऐड कर देना है। तब यहाँ पर आप डेसिकेटेड कोकोनट डालें, उस तब गैस का फ्लेम लो कर दें, क्योंकि यहाँ पर अगर आप गैस का फ्लेम हाई रखेंगे तो तुरंत ही ये गाढ़ा होता जाएगा बैटर और यहाँ पर लम्स भी पड़ सकते हैं। इसीलिए आपको नारियल डालने के बाद इसे तुरंत मिक्स करते रहना है और गैस की फ्लेम को याद रखिए लो ही रखना है और इसे मिक्स करते जाएंगे। जैसे जैसे आप इसे मिक्स करेंगे वैसे वैसे ये गाढ़ा भी होता चला जाएगा। यहाँ पर मैं आपको फिर से एक बार याद दिलाना चाहती हूँ, अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से कीजिए। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा फूड कलर डाला है, जो कि येलो फूड कलर का यूज़ किया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमें जितनी देर में हमारा दूध सूख रहा है नारियल के साथ, इतनी देर में हम जिस प्लेट में इसको फैलाएंगे उसे हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे, क्योंकि बाद में हमें बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर मैं इलायची लूँगी, तो मैंने चार इलायचियाँ ली हैं जिन्हें खोल कर अच्छे से कूट लिया है और कूटने के बाद अपना जो मिश्रण है उसमें हम मिक्स कर देंगे इसको।
और साथ में हम इसे चलाते रहेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर गैस का फ्लेम तेज़ करके भी इसे मिक्स कर सकते हैं, तो ये फटाफट से मिक्स हो जाएगा। और यहाँ देखिए आपको कैसे चेक करना है कि जब आप पैन को देखेंगे ना तो ये जो हमारा बैटर है ना वो घी छोड़ने लग जाएगा। अब देखिए इसको हमने अच्छे से प्लेट में डालकर और अच्छे से प्लेन कर लिया है और इसे हम ठंडा होने के लिए लगभग 10 से 15 मिनट छोड़ देंगे। जब ये प्रॉपर तरीके से ठंडा हो जाएगा तभी हम इसको कट करेंगे, नहीं तो इसके जो पीसेज हैं वो नहीं कटेंगे। तो आप चाहिए तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर थोड़ा सा वर्क लगा दे रही हूँ, सिल्वर वर्क का यूज़ किया है। आपके पास अगर ओरिजिनल हो तो ही आप इसे यूज़ करें, क्योंकि मार्केट में ये कई तरीके का मिलता है। तो बाकी ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे लगाएं, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने जो पीसेज हैं ना वो मठरी की तरह कट कर दिए हैं। मैं भूल गई थी कि <laughs> मैं यहाँ पर मिठाई बना रही हूँ और मुझे स्क्वायर शेप में कट करने हैं, बट कोई बात नहीं, ये भी बहुत अच्छे लग रहे थे, बट थोड़े से साइज़ में बड़े हो गए थे। देखिए इस तरीके के। तो आप बनाकर ज़रूर से देखिएगा और साथ में गणपति बाप्पा का प्रसाद भी लगाइएगा। तो देखिए यहाँ मैं एक तोड़कर भी दिखाती हूँ, कितनी सॉफ्ट बनी है ना कि आप इसे होठों से भी फोड़ कर खा सकते हैं, बिल्कुल कलाकंद की तरह, जिस तरीके से हम मावे का कलाकंद बनाते हैं। तो चलिए बाय बाय, मिलते हैं अपनी और नई वीडियोस के साथ।